राम राम, मैं पंडित एस के मिश्र। इस वीडियो के माध्यम से मैं ऐसी स्त्रियों पर प्रकाश डालने वाला हूं जो बहुत लंबी होती हैं। आपने प्रायः देखा होगा कुछ स्त्रियां देखने में अत्यधिक लंबी होती हैं। ऐसी स्त्रियों का स्वभाव, उनका चरित्र, उनका व्यवहार, उनका व्यक्तित्व कैसा होता है, इस वीडियो के माध्यम से मैं प्रकाश डालूंगा। और इस वीडियो में मैं जो भी चीज़ बताने वाला हूं वह सामुद्रिक शास्त्र की आधार पर हमारे ऋषि महात्माओं की वाणी से लिया गया है। कुछ हद तक इसमें मेरी भी सहमति है। वीडियो को बिना स्किप किए हुए ध्यान से देखना है, सुनना है और समझना है। ऐसी स्त्रियां जिनका कद काफी लंबा होता है, प्रायः उनका चरित्र बहुत ही अच्छा होता है। ऐसी स्त्रियां विषम परिस्थितियों में भी धैर्य से काम लेती हैं, घबराती नहीं है। अगर कोई मुसीबत आ जाती है, कोई समस्या आ जाती है, तो उसका डट करके सामना करती हैं अपने सूझबूझ के साथ। ऐसी स्त्रियां किसी भी काम में जल्दबाजी नहीं करती है, सोच समझ के कार्य करती हैं। ऐसी स्त्रियां अंदर से बहुत ही कोमल होती हैं, मगर कभी-कभी यह अपने व्यवहार को कुछ खुरदरा बना लेती हैं दिखावे के लिए, और प्रायः लोग ये समझते हैं कि इनका व्यवहार अच्छा नहीं होता है, मगर उनका यह जो स्वभाव है प्रायः यही सबको दिखता है और उसके अंदर इनकी जो भी अच्छाइयाँ है, जो भी इनकी अच्छे चरित्र हैं, अच्छा व्यक्तित्व है, वह प्रायः छुपा रहता है। ये स्त्रियां अपने मिजाज को बाहर से दिखाने के लिए कुछ रूखा बना लेती हैं और इसके अंदर इनकी जो भी अच्छाई है, जो भी इनका माधुर्य है, जो कोमल प्रवृत्ति है, वह प्रायः छुपा रहता है। मैंने यहाँ इस वीडियो के माध्यम से ऐसी स्त्रियों के बारे में चर्चा किया है जिनका कद काफ़ी लंबा होता है। आशा है आप लोग के समझ में आया होगा। फिर भी यदि आप लोग के जीवन में कोई समस्या आ रही है तो बिल्कुल निराश न हो, अपना तुरंत का खींचा फोटो हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मैं आप लोग की Energy को रीड करके आप लोग का उचित मार्गदर्शन करते हुए आवश्यकता पड़ने पर अपने भारतीय विद्याओं के माध्यम से आप लोग का उचित समाधान भी करूंगा। धन्यवाद। राम राम।